दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम AajKiBaat के साथ मैं Urmilesh. दोस्तों, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के दो धड़े Maharashtra की राजधानी मुंबई में इस वक्त भिड़े पड़े हैं। एक ने अपना मोर्चा, अपनी बैठक का मंच नरीमन पॉइंट में सजाया है, तो दूसरे ने बांद्रा में। चाचा यानी Sharad Pawar का मंच नरीमन पॉइंट के वाईबी चौहान सेंटर पर है और भतीजे यानी Ajit Pawar का जो केंद्र है, उनका जो सभा मंच है, वो बांद्रा के एक एजुकेशनल ट्रस्ट के कैंपस में है। दोनों जगह Sharad Pawar की तस्वीरें सबसे बड़ी लगी हैं। यानी जो Ajit Pawar अपने चाचा यानी Sharad Pawar के खिलाफ बगावत का झंडा लेकर पार्टी में दो फांक कर चुके हैं, उन्होंने भी अपने मंच पर Sharad Pawar को अपने राजनीतिक भगवान, सियासी भगवान के रूप में पेश किया है। उनके बैनर पर Sharad Pawar चमक रहे हैं और Sharad Pawar का जो मंच है उस पर अपेक्षाकृत Sharad Pawar की तस्वीर थोड़ी छोटी है। इससे सियासत के रंग, रूप और समीकरण और साथ में जो खेल अंदर चल रहा है उसका भी पता चलता है, या कम से कम उसके इंडिकेशन मिलते हैं, संकेत मिलते हैं। Sharad Pawar के बगैर राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी का वजूद नहीं है। इस बात को Maharashtra में वे सब जानते हैं जो राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के समर्थक हैं या जो उसके वोटर हैं या जो उसके मेंबरान हैं। अभी कुछ ही दिन पहले जिस दिन स्प्लिट का ऐलान हुआ, जिस दिन डिप्टी चीफ मिनिस्टर बने थे Ajit Pawar, उस दिन छगल, छगन भुजबल, जो एक बार डिप्टी चीफ मिनिस्टर Maharashtra के रह चुके हैं और इस बार वो कैबिनेट मंत्री सिर्फ बन पाए हैं, तो वो छगन भुजबल ने कहा कि Sharad Pawar ही उनके नेता हैं और आज भी वो कह रहे हैं। और मजे की बात यह है कि छगन भुजबल यह भी बोल गए कि स्वयं Sharad Pawar ने कहा कि आएंगे तो अगली बार भी मोदी जी, इसलिए हमने पवार साहब की बात मानकर हम पहले ही मोदी जी के साथ हो लिए हैं। ये छगन भुजबल का बयान है, ये मेरा इंटरप्रिटेशन नहीं है। तो आप ये समझ सकते हैं कि ये खेल है क्या।
मैं किसी कॉन्स्पिरेसी थ्योरी की बात नहीं कर रहा हूँ। Sharad Pawar जिस संकट में हैं, जिस तरह की चुनौतियों का सामना वो कर रहे हैं, वो पहले लोगों को चुनौतियाँ देते रहे हैं, लेकिन अब वो गहरी चुनौती का सामना स्वयं कर रहे हैं। एक जमाने में कांग्रेस को उन्होंने चुनौती दी, कांग्रेस के आलाकमान को चुनौती दी। सोनिया गांधी के विदेशी मूल के सवाल पर जो निरर्थक सवाल था, बिल्कुल बेकार का सवाल था, कोई मतलब नहीं था उस सवाल का, उन्होंने कांग्रेस में से अपने को अलग कर लिया, अलग पार्टी बना ली और बाद में उसी कांग्रेस पार्टी के साथ वो अलायंस उनका हुआ। आज भी उसी कांग्रेस पार्टी के साथ मिलकर मोदी विरोधी मोर्चा या एनडीए विरोधी, भाजपा विरोधी मोर्चे का, मोर्चे की, मोर्चे के वो साथ खड़े हैं। तो उनके जीवन में कॉन्ट्रडिक्शन कॉन्ट्रडिक्शन ही हैं, अंतर्विरोध और अंतर्विरोधी हैं, और अंतर्विरोधों की पूरी जटिलता के साथ वो हँसते हुए राजनीति करते हैं। तमाम तरह की परेशानियाँ उनको हैं, लेकिन बयासी साल की उम्र में भी वो कह रहे हैं कि हम पार्टी को खड़ा करने के लिए फिर निकल पड़ेंगे। उनको विधायक दल की चिंता नहीं है। और आज भी जब मैं आपके सामने बोल रहा हूँ, जो लेटेस्ट खबर मेरे पास है उसके मुताबिक Sharad Pawar के खेमे में अब तक पंद्रह विधायक पहुँच चुके हैं। इसके अलावा तीन एमएलसी हैं और पाँच सांसद हैं। सांसदों की संख्या ठीक ठाक है। और दूसरी तरफ जो उनके भतीजे यानी यानी जो Ajit Pawar हैं, उनके साथ अभी टोटल 28 विधायक हैं। अभी भी जो उनको जरूरत है, अगर टू थर्ड मेजॉरिटी पर ही वो डिफेक्शन को लीगलाइज कर लेंगे, कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड मान लेंगे, करा लेंगे, तो भी उनको अभी विधायकों की संख्या कम से कम, कम से कम उनके अभी आठ विधायकों की जरूरत है। तो ऐसी स्थिति में ये माना जा सकता है कि वो आठ या नौ या दस विधायक, हो सकता है इससे ज्यादा भी विधायक मैनेज कर लें, क्योंकि जो खेल चल रहा है उसमें Sharad Pawar के बहुत करीबी लोगों से जब मेरी बात हुई आज इस मीटिंग के जस्ट शुरू होने से पहले, तो मुझे जो फीडबैक मिला कि Sharad Pawar को चिंता अपने विधायकों की नहीं है, क्योंकि उनको मालूम है कि अगर इस संकट का सामना करने में वो कामयाब हो गए तो पार्टी वो फिर भी खड़ी कर लेंगे। सुप्रिया सुले कार्यकारी अध्यक्ष पार्टी की बनाई गई हैं, जो उनकी बेटी हैं, और रोहित जो पवार हैं, जो उनके दूसरे भतीजे हैं, उनको भी वो खड़ा कर रहे हैं बहुत तेजी से, भतीजे के भतीजे हैं, उनको भी खड़ा कर रहे हैं। वो बहुत प्रचंड बहुमत से एमएलए का चुनाव जीते थे।
और रोहित जो पवार है, मैं समझता हूं कि वो सुप्रिया सुले के एक सहायक के रूप में, यानी यानी लीडरशिप में अगर सुप्रिया सुले होंगी भविष्य में, तो उनकी जो कमान, जो सेकंड इन कमान होंगे वो रोहित पवार होंगे, ऐसा कहा जा रहा है NCP में। तो ये जो समीकरण है पार्टी के अंदर, ये जो ये जो लीडरशिप का जो पूरा स्ट्रक्चर है, वो एक तरह से Sharad Pawar इस चुनाव में खड़ा करेंगे जो जो अगला चुनाव आएगा। और उनको भरोसा है कि जो अभी Ajit Pawar के साथ लोग गए हैं, वे सारे लोग टिकट मांगने उनके पास आएंगे। तो फिर ये खेल क्या है? कहीं ये खेल ऐसा तो नहीं है कि Ajit Pawar, छगन भुजबल, प्रफुल्ल पटेल जितने लोग हैं ये फिलहाल बचे भी रहें। बचे रहें का मतलब प्रधानमंत्री मोदी ने कुछ ही दिन पहले कहा था, सत्तर हजार करोड़ का नाम लिया था घोटाले का, चालीस हजार करोड़ के घोटाले का जिक्र किया था और Ajit Pawar की तरफ ठोस संकेत के साथ कहा था कि ऐसे लोगों को हम छोड़ेंगे नहीं। और और तो और चार और पांच विधायक जो मंत्री बने हैं वो ED, CBI, इनकम टैक्स किसी न किसी के घेरे में है। कुछ पर तो बाकायदे छापे पड़े हैं, कुछ गिरफ्तार होने वाले थे। एक जनाब जो मुंबई के ही हैं, उन पर तो बाकायदे छापेमारी हुई और गिरफ्तारी से बचने की वो लगातार जुगत भिड़ाए हुए थे। इसी बीच में वो कैबिनेट मंत्री बन गए। तो इसीलिए आज जब बैठकें हो रही हैं दोनों तरफ, तो Sharad Pawar की बैठक में जो बड़े-बड़े बैनर और बड़े-बड़े पोस्टर और बड़े-बड़े आई मीन प्ले कार्ड्स जो दिखाए जा रहे हैं, उस पर दोस्तों एक बहुत ही दिलचस्प आ, आ, जो प्ले कार्ड है वो बना हुआ है। उस पर लिखा है बड़े मोटे अक्षरों में मोदी वॉशिंग मशीन और दूसरी तरफ लिखा है मोदी वॉशिंग पाउडर। ये बड़े-बड़े पोस्टर हमने Sharad Pawar की बैठक में लोगों को लहराते और फहराते देखा। तो पॉलिटिकल वॉर में, यानी राजनीतिक लड़ाई में Sharad Pawar की जो राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी है वो पीछे नहीं हट रही है, वो गठबंधन की अपनी politics से पीछे नहीं हट रही है। अगला जो, अगली जो विपक्षी दलों की जो बैठक होने वाली है बेंगलुरु में, Sharad Pawar उसकी तैयारी कर रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ जो उनसे अलग होकर गए हैं लोग, उनके प्रति शत्रुता भी नहीं दिखा रहे हैं। सुप्रिया सुले लगातार कह रही हैं कि Ajit Pawar दादा हैं उनके, भाई हैं उनके, उनके साथ रिश्ते मेरे कभी खट्टे नहीं होंगे, हमेशा मधुर रहेंगे, हमेशा पारिवारिक रिश्ते रहेंगे। परिवार में किसी तरह के कलह के संकेत नहीं दिखाई दे रहे हैं। अब तक देखा यह जाता रहा है कि परिवार के लोग अगर सियासत में हैं और अलगाव होता है, अगर स्प्लिट होती है, तो वो एक दूसरे के खिलाफ बोलने लगते हैं, शत्रुता पैदा हो जाती है। हमने एक बार नहीं अनेक बार देखा है। और तो और फादर इन लॉ और सन इन लॉ टीडीपी की बात कर रहा हूँ, एनटी रामाराव और और जो उनके जो दामाद हैं चंद्रबाबू नायडू, उन दोनों के बीच कितने खतरनाक और कितने संगीन और कितने आई मीन खराब रिश्ते हो गए थे, हम सब जानते हैं जब स्प्लिट हुई थी पार्टी में तो। लेकिन ये एक ऐसा स्प्लिट है जिसमें कोई किसी के खिलाफ बुरा शब्द नहीं कह रहा है। यहाँ तक कि नेता भी बदलने को तैयार नहीं है, सब कह रहे हैं उनके नेता Sharad Pawar हैं। अद्भुत स्प्लिट है। तो मैं फिर कह रहा हूँ कि इस स्प्लिट का क्या असल कहानी इसकी है, ये बाद में बहुत सारी चीजें सामने आएँगी लोग दोस्तों, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन ये मानकर चलिए कि ये जो लड़ाई है दरअसल वो दबाव और वजूद बचाने की जंग है। एक तरफ दबाव है और दूसरी तरफ वजूद, यानी सियासत में अपना वजूद बचाने की जद्दोजहद है, कसमकश है। और इस जद्दोजहद में Sharad Pawar अपने अंदाज से, अपने मिजाज से, अपनी शैली में सामने दिखाई दे रहे हैं बयासी साल की उम्र में। अपने को बचाने के लिए, अपने सियासी वजूद को बचाने के लिए, जेल जाने से बचने के लिए और अपनी संपत्तियों के जब्त होने की स्थिति से बचने के लिए जो लोग आज अलग रास्ता अख्तियार किए हैं, स्प्लिट किए हैं पार्टी को, स्वयं सरकार का हिस्सा बन गए हैं, चाहे इससे भाजपा को जितना भी फायदा मिले, चाहे देश का जितना भी नुकसान हो जाए, चाहे जनतंत्र और डेमोक्रेसी जिसकी वो बात करते रहते थे अभी हाल तक, वो कहते थे कि साहब कॉन्स्टिट्यूशनल डेमोक्रेसी को बचाने के लिए हम कुछ भी कर सकेंगे, वो अपने को बचाने में फिलहाल लगे हुए हैं और उसके लिए वो कुछ भी करने को तैयार हैं। तो माना यह जा रहा है, Maharashtra के बहुत सारे पॉलिटिकल ऑब्जर्वर यही बता रहे हैं कि ये एक तरह का पवार साहब का प्रैग्मेटिज्म है या पवार के समर्थकों का प्रैग्मेटिज्म है, कोई नहीं जानता। प्रैग्मेटिज्म, ये जो व्यवहारिकता, ये व्यवहारिकता सही है गलत है, और कोई ये नहीं बता सकता है कि इसमें पवार साहब की कितनी सहमति है या बिल्कुल असहमति है या बिल्कुल इससे अनजान है, कोई नहीं ये कह सकता। और मैं चूंकि दोस्तों मैं किसी कॉन्स्पिरेसी थ्योरी की बात नहीं कर रहा हूं, मैं विशुद्ध रूप से जो एनालिसिस है, जो राजनीतिक विश्लेषण कहता है और जो पॉलिटिकल ऑब्जर्वर खासकर Maharashtra के कह रहे हैं, उनकी बातों को एक तरह से आपके सामने रख रहा हूं। तो ये कुल मिलाकर Maharashtra की लड़ाई, जिसमें कि पंद्रह विधायक Sharad Pawar के साथ भी हैं, तीन एमएलसी, पांच सांसद हैं जैसा मैंने पहले कहा, और अभी जो लेटेस्ट इंफॉर्मेशन इस कार्यक्रम को करते करते जो मेरे पास इंफॉर्मेशन आ रही है उसमें 24 एमएलए और चार एमएलसी Ajit Pawar के साथ बताए गए हैं। लेकिन Ajit Pawar और छगन भुजबल दोनों ये दावा कर रहे हैं कि उनके पास उनतालीस विधायक 40 विधायक जो हैं जल्दी ही जुड़ जाएँगे, जो अभी नहीं आ पाए हैं। तो ये कुल मिलाकर दावेदारी एक दूसरे की आ, सुनी जा रही है। लेकिन मजे की बात यह है कि Sharad Pawar बिल्कुल ये नहीं कह रहे हैं कि उनके पास चौवन में पचास विधायक होंगे या चौवन के चौवन विधायक होंगे, ये खेमा बिल्कुल नहीं कह रहा है। उनको मालूम है कि बहुत सारे जो विधायक हैं उनकी पार्टी के अलग-अलग इलाकों में उनके, उनकी बहुत सारी संपत्तियां हैं, उनके बहुत सारे एसेट्स हैं और उनके बारे में बहुत सारी जो सरकारी जांच है वो उनको पटाने के लिए, उनको डराने के लिए बहुत दिनों से चल रही है अनेक जगहों पर। इसलिए दोस्तों AajKiBaat सबसे महत्वपूर्ण यह है कि जो मौजूदा रिजीम है उससे लड़ने में कारगर वही होगा जो निजी जीवन में साफ होगा, जिसके पास थोड़े आदर्श बचे होंगे, वरना कंप्रोमाइजेज करने पड़ेंगे। ये घटनाक्रम जो Maharashtra का है ये बताता है। और उस हिसाब से देखें तो देश में बहुत कम पॉलिटिकल पार्टीज हैं जो अपने को कंप्रोमाइज के लिए उन पर विवशता नहीं है, उन पर कंपल्सन नहीं है कि वो कंप्रोमाइज करते रहें। शायद राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी उन पार्टियों में है जिसके नेताओं को कंप्रोमाइज करना उनकी मजबूरी है। आज की तारीख में Sharad Pawar, मैं बार-बार कह रहा हूं कि इसी संकट से गुजर रहे हैं कि वो एक तरफ उनके लोगों पर भारी दबाव है और दूसरी तरफ अपने सियासी वजूद को बचाने का की छटपटाहट है। ये असल कशमकश है, असल जद्दोजहद है। जिसके पास जितने विधायक हैं या जिसके पास कम विधायक हैं या अधिक विधायक हैं, इसका सियासत पर कोई असर नहीं पड़ने वाला है। अगले चुनाव में फैसला होगा कि कौन कहाँ खड़ा होता है और कौन क्या करता है, लेकिन तब तक ये सब चलता रहेगा। और लगे हाथ दोस्तों, आपको एक और कहानी बता दूं जो इससे बिल्कुल जुड़ी हुई है कि जो Maharashtra में हुआ है, जिस समय Maharashtra में हुआ उसी के आसपास Bihar में भी एक दस्तक हुई। Bihar में दस्तक ये हुई कि लालू प्रसाद, उनकी धर्मपत्नी और पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी और मौजूदा जो डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं उनके पुत्र तेजस्वी यादव, उनको भी चार्जशीट कर दिया गया एक दूसरे केस में। इसके पहले भी वो चार्जशीट हुए हैं और उसमें जमानत भी मिली हुई है। हो सकता है कि इस केस में भी जमानत मिल जाए, हो सकता है न मिले, कोई नहीं जानता। जमानत के बारे में कोई भी आदमी प्रेडिक्शन नहीं दे सकता है। लेकिन ये जो विपक्षी नेताओं की बैठक की जो मेजबानी हुई पटना में, उसका इमीडिएट जो रिएक्शन तो जो हुआ सत्ता की तरफ से, वो ये कि चार्जशीट अलग-अलग केसों में हो गया। अब कह सकते हैं कि ये लीगल प्रोसेस है, लेकिन सभी जानते हैं कि इस तरह के मामलों में आजकल राजनीतिक दबाव और राजनीतिक हस्तक्षेप भी दिखाई देता है, कई जगह दिखाई देता है, क्योंकि नेता पहले बोल देते हैं, नेता पहले ही कोई बयान दे देते हैं कि वो तो जेल जाएंगे, उनके ऊपर तो चार्जशीट होगा, उनके ऊपर तो ये होगा, और फिर चीजें हो जाती हैं। तो ये भी नहीं कहा जा सकता, अभी लोग बयान दे रहे हैं कि तेजस्वी को हटाना ही पड़ेगा नीतीश कुमार को, और नहीं तो नीतीश कुमार को जाना पड़ेगा। कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि नीतीश कुमार एनडीए की तरफ फिर आ जाएंगे, यानी फिर वो पलटेंगे, ये भी दब-, ये भी BJP के लोग कह रहे हैं। और इसी बीच में एक और घटना हो गई कि तीन ही तारीख को इधर चार्जशीट हुआ था, उसी दिन शाम को बहुत दिनों के बाद, बहुत दिनों के बाद जेडीयू के सांसद और भारत की संसद के उच्च सदन के उपसभापति राज्यसभा के हरिवंश नारायण सिंह बाकायदा नीतीश कुमार से मिलने उनके घर पहुंचे। अब नीतीश जी इस समय मुख्यमंत्री के रूप में अपने विधायकों सांसदों से मिल रहे हैं, एक रूटीन कार्यक्रम के तहत वो मिल रहे हैं लोगों से, लेकिन हरिवंश जी का जाकर उनसे मिलना, ये राजनीतिक हलकों में, मीडिया सर्किल में इसको लेकर तरह-तरह के कयास लगा जा-, लगाए जाने लगे। कुछ लोग तो पटना में ये भी कहने लगे कि शायद कोई बहुत महत्वपूर्ण संदेश लेकर आए हों नीतीश कुमार जी के लिए, भावी स्ट्रेटजी के लिए, या उनको क्या करना है क्या नहीं करना है इसको लेकर। मैं भविष्यवक्ता नहीं हूं और न तो कोई, कोई मेरे पास औजार ऐसा है कि मैं जान जाऊं कि कहां क्या हुआ, किसके दिमाग में क्या चल रहा है। लेकिन दोस्तों, एक पत्रकार होने के नाते मैं ये कह सकता हूं कि Bihar में भी सत्ता को हिलाने डुलाने की कोशिश तेज हो गई है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी का नेतृत्व ये अच्छी तरह जानता है कि अगर उत्तर भारत के समीकरणों को, मध्य भारत के समीकरणों को नहीं बदला गया जो अभी हैं, तो यकीनन 2024 की लड़ाई उसके लिए बहुत जोखिम भरी लड़ाई हो जाएगी। जिस तरह दक्षिण भारत में उसकी दाल नहीं गल रही है, जिस तरह कई और हलकों में उसकी दाल नहीं गल रही है, अगर उत्तर भारत और मध्य भारत के कुछ इलाकों में अगर उसने इक्वेशन नहीं चेंज किए तो मुश्किलात उसका पीछा नहीं छोड़ेंगी। और दोस्तों, यही कारण है कि हर जगह जहां उसकी सरकार नहीं है, सरकारों को डिस्टर्ब करने, अपदस्थ करने या तोड़फोड़ करने की भरपूर कोशिश की जा रही है। जो नहीं कर पा रहे हैं या जो नहीं झुक रहे हैं, उनके खिलाफ केसेज, उनके खिलाफ तमाम तरह के मामले जो हैं उनका पीछा कर रहे हैं। तो ये जो दिलचस्प सिनारियो है, ये जो दिलचस्प परिदृश्य सामने दिखाई दे रहा है, इसमें 2024 के लिए विपक्षी दलों को अपना रास्ता खोजना है। अब देखिए वो रास्ता कैसा खोजते हैं। बंगलुरु की बैठक में किस तरह से रिव्यू करता है विपक्ष, विपक्षी दलों के बड़े नेता, यह भी देखने लायक बात होगी। तो दोस्तों आज बस इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।